हेलो असलावलेकुम आज हम बना रहे हैं राजमा चार्ट इसके लिए हमने राजमा को बॉयल कर लिया एक गिलास राजमा में हमने दो प्यासे तीन टिमाटर और तीन आलू डालकर बॉयल कर लिया इनको एक घंटा उबाला था तब भी हमारे राजमा बहुती मुलायम हो गया अब हम यह टिमाटर पिस से छिलका उतार ले रहे हैं यह चमच तेल हमने गरम करा उसमें जो है हमने एक छोटा चमच अत्रकलसन का पेस्ट डाला इसको अच्छी तरह से फ्राई होने दिया जब यह अच्छी तरह से फ्राई हो गया तो हमने इसमें एक छोटा चमच जीरा पाउडर एक छोटा चमच पिसी लाल मेच एक छोटा चमच नमक डाला है और इसको भूनेंगे जब यह भून जाएगा तो जो हमने टिमाटर और प्यास का मसाला रखा था वो इसमें डाल दिया हमने और इनको मैश करते चले जाएंगे थोड़े से इसमें राजमा है वो भी मैश हो जाएंगे अब हमने इसमें राजमा एक बाउल डाला और वो तीन आलू जो बाल के रखेते वो मिलाए आलूओं के चंक्स चाहें तो आप छोटे छोटे रखने जाहें बड़े बड़े रखने मैंने इनको छोटा छोटा कर दिया था बाद में इसमें एक छोटा चममच हमने चाट मसाला पाउटर जो मेरे घर का बनावा वोई डाला है इसी से बहुत मज़ा आ जाएगा जो यह हमारी राजमा चाट तयार है इस राजमा चाट को हम प्लेट में निकाल रहे हैं इसके उपर हम कटा प्यास, कटी खीरा, कटी भी हरी मिर्च अपने टेस्ट के अर्कॉर्डिंग डाल सकते हैं सेव जो मैंने घर पे बनाई थी पिछले वीडियो में आपने देखी होगी और थोड़े से ग्रीन चटनी ये भी मेरे चैनल पर अप्लोड है तिलवाली हरी चटनी और आजमा चाट तयार है